हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे वेलकम बैक टू एसे एस क्रेटी गुरूप आज दोस्तों आपको सखाने जा रहा हूँ है अट्रिब्यूट्स कमांड के बारे में पिसली वीडियो में हमने ब्लोक कमांड सिखी थी तो चलिए आ आज हम सिखते हैं एट्रिब्यूट्स कमांड मगर उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चनल भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारी चनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो प्लीज हमारी वीडियो को अपने दोस यहां पर है यह define attribute आज हम यह सब सिखेंगे ओके फ्रेंड्स तो एट्रिब्यूट कमांड सिखने के लिए सबसे पहले हम यहां पर एक title box बना लेते हैं जो की नॉर्मली हम drawings में यूज करते हैं हमारे यहां पर ओके तो चलिए आप बना लेते हैं title box blockchain लेंगे यहां पर कि हैं आपर जैसे मैं बिना dimension के ईड्रा कर लेते हूं जूंब कर लेते हैं अब इसको एक्स प्लोट कर लेते हैं और फिर यहां पर उप्शेًट कमांड लेता हूं और यहां पर एक idea से में यहले लेता हूं यहां तकंद एक लिक और उसके बाद Space फिर एक line लेता हूँ L Enter इसके middle से इसके middle तक और फिर Escape की फिर दुबारा एक line लेता हूँ इसके middle से यहाँ तक और एक line और इसके middle से यहाँ तक ओके तो यह हमने एक title box बना लिया है अब इसके अंदर यहाँ पर text नहीं लिख लेते हैं यहाँ पर यह ड्रा कर लेते हैं यहाँ पर मैं नाम दे लेता हूँ इसका project title और जो इसकी height है text की वो हम यहाँ पर रखते हैं to enter और upside में click और अब इसको थोड़ा सा move कर लेते हैं enter करेंगे select करके हलका सोपर की तरफ अब हम इसकी copy कर लेंगे यहाँ पर सब जगए तो copy कमाड लेते हैं यहाँ पर मैं इसको select करता हूँ right click फिर specify based paint यहाँ पर दे रता हूँ एक यहाँ पर एक यहाँ पर एक यहाँ पर और एक यहाँ पर फिर escape की copy मैंने यहाँ पर ले हैं यहाँ पर double click करके तो अगला नाम है यहाँ पर हमारा draw by और उसके बाद अगला नाम यहाँ पर डालेंगे scale और इसी तरह सब के नाम change कर लेंगे यहाँ पर जो हमें चाहिए और यहाँ पर भी double click करके यहाँ पर लिए देते हैं date और फिर side में click ओके friends तो इस तरह से मैंने यह सब नाम change कर लिए हमारे एक title box हो गया तो अब क्या करते हैं अब हम attributes command के पर चलते हैं सबसे पहले हम define attributes करते हैं यहाँ पर क्लिक करते ही हमसे tag पूछा कि हमें क्या tag देना है टैग जैसे मैं दे देता हूं यहाँ पर project title इसमें space नहीं होना चाहिए friends टैग के अंदर फिर promote में यही कर देता हूं project default value में हम दे देते हैं यहाँ पर project name यह हमने value यहाँ पर project name दे दी अब यहाँ पर certification में middle center कर देता हूं क्योंकि center से आना चाहिए और उसके बाद text height यहाँ पर हम कर देते हैं three okay है और आपको थोड़ा change करना तो आप बाद में भी कर सकते हो textile standard ही okay है अगर हम कोई नया textile बना लेंगे तो यहाँ से drop down में choose कर सकते हैं okay friends insertion point हम space by on screen करेंगे और यहाँ पर in में ह हम यहाँ पर देते हैं लगबग इसके center पर okay तो एक तरह से मैं यहाँ पर देता हूं click करता हूं तो आप देख रहे होगे इसने यह middle में ले लिया क्योंकि हमने middle center किया था यह okay तो project title हमारे यहाँ पर आ गया तो अब क्या करते हैं अब next drawn by उसके लिए द्वारा define attributes में में भी हम draw name कर लेते हैं ओके यहाँ पर फिर से हम middle center रखेंगे यहाँ पर हम text guide same रखते हैं उसके बाद okay करते हैं तो हम इसको यहाँ पर put कर देते हैं और उसके बाद ऐसी ही बाकी सब के लिए attributes त्यार कर लेंगे जैसे अब client name के लिए फिर client space and और फिर client और फिर यहाँ पर middle center ओके और फिर यहाँ पर इसको थोड़ा हम move कर लेंगे अगर हमें फोजन अच्छी ना लगे तो और थो आउफ करके और अब यहाँ पर date लेते हैं date लेने का त्रिका थोड़ा अलग है तो यहाँ पर define attributes करते हैं यहाँ पर date टेक के अंदर promote के अंदर dat और यहाँ पर हम default के अंदर कोई value एंटर नहीं कर रहे हैं यहाँ पर हम इसके पर click करते हैं insert field insert field के अंदर यहाँ पर field category दोस्तों इसके अंदर जाएंगे यहाँ पर date and time का option मिलेगा इसके पर click करना है और फिर यहाँ पर create date के उपर 6th gen 2017 और यहाँ पर select करके ok कर देते हैं और यहाँ पर फिर middle center और यहाँ पर हमारी text right ok है तो ok कर लेते हैं और date यहाँ पर और इसके बा define tag करते हैं यहाँ पर हम scale लिख देते हैं scale n और यहाँ पर default value रख देते हैं 125 ओके या जो भी value आपको रखनी है यहाँ पर ok और फिर middle center और फिर ok और यह दे देते हैं यहाँ पर इसको थोड़ा move कर लेते हैं यहाँ पर ok अब जैसे हमारे जो attributes है वो तो हमने यहाँ पर apply कर दिये है नए attributes create करके अब जैसे इनकी property के पजाना है तो हम edit कर सकते हैं इनको double click करके फिर ok कर देंगे अब next step है इसको हम block create कर लेंगे ok तो block के लिए हम क्या करेंगे block command लेंगे create block यहाँ पर मैं title box लिख देता है और फिर right click करेंगे और यह हमारा select हो चुआ यहाँ पर convert to block ok है तो फिर हम ok कर देंगे और यहाँ पर allow exploding अगर नहीं करने तो यहाँ पर click कर देंगे हटा देंगे और यहाँ पर ok तो यहां पर Allow Exploding हटा देता हूं और फिर OK करते हैं यहां पर यह ओके करते हैं इस पेस्वाइंसर्शन बेस पाइंट तो यह बेस पाइंट हम यहां पर देते हैं तो यहां पर lastorkand BBQ 36с December 2016 आया हुँ है उके तो आपक्या करते हैं दोस्तो इसको हम-डिलेट कर देते हैं उके तो आपक्या करते हैं इसेट के अंदर जाएंगे यहां पर title box को select करेंगे और यह आपर इंसर्ट कर लेंगे इसको ओके तो यहाँ पर सबसे पहले स्केल पूसरा स्केल के अंदर के डालना है तो यहाँ पर जैसे मैं चेंज कर लेता हूं 150 स्केल डाल दिया और फिर बाद में डेट जो है यह फिक्स रहेगे क्योंकि यह जो हमने ड्रॉइंग बनाई थी जिस दिन वो डेट लेगा अगर हमें यह डेट नीची है तो हम इसको चेंज भी कर सकते हैं डबल क्लिक करके यहाँ पर सेव डेट के पर क्लिक करेंगे ओके कर अब देख रहे होगे यह 6th Gen 2017 आ गया पहले 31 December था अब यह 6th Gen हो गया ओके अब कलाइंट कलाइंट माल यह हम डाल देते हैं CS Creative Group जो हमारा ही चैनल का नेम है और फिर Drown By यह Drown By जैसे जिसने भी यह ड्रोइंग बनाए है उसका नाम आजएगा यहाँ पर जैसे मेरा ड़ाल देता हूँ उसके बाद project name project name जैसी यह floor plan है तो यहाँ पर floor plan एंटर किया और फिर ok कर देते हैं तो आप देख रहे होगे यह सबकी sub value इसने change कर दी अब जैसे आप यहाँ पर देख रहे होगे यह date नजर नहीं आ रही तो इसके लिए क्या करते हैं इसके पर double click करते हैं और यहाँ पर enhanced attribute editor open हो जाएगा इसके अंदर हम यहाँ पर property option में जाएंगे और यहाँ पर हम color का जो option है इसमें change कर देते हैं यहाँ पर blue कर देता हूँ और फिर apply ok तो आप देख रहे होगे यहाँ पर clear नजर आने लग गया ok तो यह filled insert है इसलिए यहाँ पर background में white दिखा रहा है ok friends तो आप क्या करते हैं दोस्तो जो title box ही है हमें rake drawing में चाहिए होता है तो हम क्या करते हैं इसको जो title box हमने बनाया है यह हम save कर लेते हैं as a block ok तो उसके लिए क्या करेंगे w block enter करते हैं और यहाँ पर object भी select कर सकते हैं यह block के पर click करेंगे और यहाँ पर title box और फिर यहाँ पर desktop के उपर ok सही है और यहाँ पर ok कर देते हैं फिर उसके बाद क्या करते हैं जैसे मैं नई drawing open कर लेता हूं दोस्तों अगर मुझे वो block यहाँ पर insert करना है तो उसके लिए क्या करते हैं insert block के अंदर जाएंगे यहाँ पर browse करेंगे browse के अंदर desktop जहाँ पर हमने save किया था वो और यहाँ पर यह title box open कर लेते हैं यहाँ पर यह space fire rotation अटा देते हैं scale अटा देते हैं क्योंकि हमारा यह uniform है और फिर ok कर देते हैं अब जहाँ पर भी हमें चीए यह वहाँ पर हम click कर देते हैं for example यहाँ पर चीए तो यहाँ पर मैं click कर देता हूँ इसको फिर हमसे वह value पूछ है कि हमें क्या value change करने है अगर कोई करने है तो जैसे 35 मगर आप देख रहे होगे यहाँ यहाँ पर यह जैसे कुछ भी फिर ओके तो आप देख रहे होगे इसने सब वैल्यू चेंज कर दी मगर एक चीज यहाँ पर यह जो हमने color change करता हूँ यहाँ पर इंडिविजियल ब्लोक में किया था यहाँ पर नहीं किया था ओके तो अगर ब्लोक edit करना है तो कैसे करेंगे जैसे इसको मैं close कर देता हूँ नो कर देता हूँ तो जैसे यह ब्लोक एडिट करना हुझे और मैं double click करता हूँ यहाँ पर जैसे आप देख रहे होगे यहाँ पर attribute attribute manager है इसके उपर click करते हैं और उसके बाद यहां पर जिस भी block को edit करना है वो यहां से कर सकते हैं जैसे date हमें change करनी है edit करेंगे इसमें property में जाएंगे यहां पर हम blue कर देते हैं okay कर देते हैं फिर apply फिर okay और फिर close editor save तो अब जब भी हम हमने drawing में insert करेंगे block को तो यहां पर यह blue color का आएगा ओके तो अब उसके बाद यहां पर जैसे यह option है single तो यहां पर click करता हूं और select यह block पुछ है यह जैसे यह select कर लिया अब जैसे इसकी कोई value change करनी है तो यह value change कर देगा हम यहां पर direct in की value change कर सकते है ठीक है जैसे जिस भी block की value change करनी है जैसे title अगर change करना है तो यहां पर floor plan कीज़े है जैसे final लिखना तो final आ जाएगा तो आप देख रहोगे यहाँ पर floor plan final आ गया, जब okay कर देंगे तो यह apply हो जाएगा, cancel कर देंगे तो यह remove हो जाएगा, okay friends, तो वहाँ से हम इसकी value change कर सकते हैं, multiple के लिए यह एक से ज़्यादा अगर हतो, उसके बाद यहाँ पर attribute manager तो आपने देखी लिया और फिर उसके और retain भी कर सकते हैं, okay, और यह base point है अगर किसी का base point अगर select करना हो, तो हम attributes command as use करते हैं, friends, okay.